आज हम लोग सुबा सुबा मुंबई में हैं थाड़े के करीब घोडबंदर रोड हमारे मेजबान हैं अमर जीद जी और ये जो अकरसक पे देख रहे थे वो है कस्मीरी कावा और एक मसहूर दुकान बैठक चाय पर बैठे हुए हम लोग और इंतिजार कर रहे हैं उस हेवें इंटी कस्मीरी का वाका और ये अमर जीद जी लेकर के आ रहे हैं तो जैसे लग रहा है कि मधुसाला की पंक्तियां चरितार थो रहे हैं बने पुजारी प्रेमिशा की गंगा जलपावन हाला रहे फेरता विरत गति से मधु के प्यालों की माला और लिये जा और पिये जा इसी मंत्र का जाब करे मैसिव की प्रतिमा बन बैठो मंदिर हो ये हम बादुसाला और हम लोग इस आकरसक तरल पदार्थ में जो लगडी के चम्मच से घुला रहे हैं वो सहद है और सहद को घुलाने के बाद से ये कस्मीरी कावा का जायका और भी बढ़ जा रहा है इसको कितने लेने के साथ ही ताज उसकी अमणे का रहे हैं घुलाने है YouTube के घुलाओ कर रहे हैं लेकिन कुछ मिठास कम लगी हम लोगों ने इन से अपील की यहां के जो में बढ़ है मरज जीद जी आ कि सबने की रुकिःष में सहर्द की मात्रा बढ़वां के ला रहा हूं। फिर उस सहर्द की मात्रा बढ़वाये आद तुडंत लाए, इस बार फिर हम लोगों ने अपने अपने कप उठाए और उठाने के बाद से उसमें फिर सहत को खोले और सहत घुल जाने के बाद जब हम लोग इसको फिर से पीने के लिए चखे तो इस बार इसमें सहत के मातरा बिल्कुल संतुलित्ती हो सकता है हम लोगों के अधिक मिठा लेने के कारान या कुछ भी हम लोगों वो अब थोड़ा सा उपर जो दूपांदार इसको परोसने वाला था वो उसके मिलाने के आजरे ऐसे भी ईसे पनाने वाले से थोड़ा सा उपर हम लोग तेस्ट मांग रहे थे कि नहीं हम लोगो थोड़ा सा और मिठा रहे तो उस 좀 सहा द मिलाये गया और जो कसमीरी कौबाके बारे में बताया जाता है कि यह कसमीर चाय का एक विशेच प्रकार है हिमाल्य की घाटेगा प्रतिष्ठित पे है या कस्मीरी कावा इसमें बिवित भारती मसालों का समावेश होता है इस पारंपरी कस्मीरी कावा पे में कस्मीरी हारी चाय की पत्तियों के साथ दालचीने, इलाइची और केसर का समावेश होता है इसके अलावा उपर से इसे कटे हुए बादाम से सजाया जाता है लेकिन इसमें इसा कुछ नहीं था जो सजाया गया हो कि सबसी घुला मिला था और बहुत ही सांदार था दरसल इस रोमांस कारी कप्पा की महाख ही नहीं इसकी हर एक चुस्की भी अपने आपको प्यारी लगती है और हम लोग वो अनभव कर रहे थे जैसा कि इसके गुर और गुरवत्ता के बारे में बताया गया था वशा ठीक अनभव कर रहे थे हम लोग ये कैट चुस्की उसकी ये से लग रहा था कि हम लोग का उपचार कर रही हो इसी लिए इसको हैवन टी भी कहा गया और इसका रंग भी बड़ा हिया कर सक था और हम लोग सभी लोगों ने मिलकर कि कश्मीरी कावा कि इन चुस्कीयों को महसूस किया कि ये वास्तों में हैवन टी कहलाने के लाइक है और एक है चुसकी ताजगी भरी थी लेकिन अब ये देखिए डिबबा जो है इसी में कश्मीरी कावार रखा गया ये रेसिपी बनाने वाले लोग से पताएक नहीं सब कुछ में सिर्ट आता है बस पानी में डालिये उबालिये और सहट डालिये और तैयार ये है बैठत च खानी में ये बनान अबालिये और सहट खानी में अबैंस अबस बनाने र्दागीध का नहीं सिर्ट खानी में में रगया रखावार कार लोग तक Leia टिया है ये वे एनाने है आता है झाल झाल